Knowledge Center for You में आप सभी का स्वागत है आज के इस वीडियो में हम लोग मुगल सामराज जैसे जो most important questions एक्जामों में बनते हैं friends तो वो questions हम लोग आज इस वीडियो में cover करेंगे और अगर आपने हमारा चैनल अभी तक subscribe नहीं किया है तो हमारे चैनल को भी आप लोग जरूर subscribe करें इस तरह के नएने वीडियो हम friends आपके लिए लाते रहेंगे जो कि आपके exam point of view से काफी important है तो देखिए आज का वीडियो है मुगल सामराज जैसे लेकर तो मुगल सामराज जैसे most important 30 questions आज हम लोग इस वीडियो में cover करने जा रहे है तो चलिए शुरू करते आज का वीडियो और देखते आज का first question मुगल वंच का सांस्तापक कौन था तो मुगल वंच का सांस्तापक था यहाँ पर देखिए option B यहाँ पर right answer का बाबर तो बाबर ने मुगल वंच की सांस्तापना गरी थी 1526 इस विशन में और बाबर ने लोधी वंच का अंतिम शासक किसको हराया था हमने पिछले वीडियो में देखा था यह जब लोधी वंच का अंतिम शासक के बारे में हम पढ़ रहे थे तब ही मैंने आपको बताया था कि इबराहिम लोधी को बाबर ने हराया था पानिपत के प्रथम युद्ध में और वो दिल्ली सल्तनत का ऐसा पहला शासक था जो युद्ध भुमी में मारा भी गया था ठीके तो 1526 में पानिपत के युद्ध में इबराहिम लोधी को हरा कर मुगल वंच के स्तापना करी थी बाबर ने तो आप लोग इतना याद रखिए अभी next question दिखते हम लोग बाबर ने भारत पर प्रत्थम आकरमन कब किया था तो बाबर ने भारत पर प्रत्थम आकरमन किया था fence, option, c यहाँ पर right अंसर होगा ठीके 1519 इस विशन में और यह आकरमन किया था यूसूप जाई जाती के विरुत किया था अभी आप सभी को लग रहा होगा कि बाबर ने भारत पर पहला आकरमन किया 1526 में पर वो गलत अंसर होगा बाबर ने भारत पर 5 बार आकरमन किया था और पहला आकरमन किया था प्रत्थम आभियान था उसका 1519 इस विशन में यूसूप जाई जाती के विरुत तो ये point आप लोग याद रखिए अब ये next question देखते हम लोग पानिपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था तो देखिए अभी यहाँ पर question बन गया तो पानिपत का प्रथम युद्ध हुआ था option A right answer होगा 21 April 1526 इस विशन को पानिपत का प्रथम युद्ध हुआ था इबरहीम लोदी और बाबर के बीच में तो उसमें जीत किस की हुई थी बाबर की हुई थी ठीक है और पहला शासत था दिल्ली सल्तनक का जो युद्ध भूमी में मारा गया था वो कौन था इबरहीम लोदी ही था और सभी को पता होगा friends कि इबरहीम लोदी चलो युद्ध भूमी में मारा गया था उसके साथ उसका मित्र राजा विक्रमजित जो ग्वालेर का राजा था राजा विक्रमजित वो भी युद्ध स्तल में मारा गया था तो वो भी आप लोग याद रखिए अगर question ऐसा बन गया कि युद्ध भूमी में इब्राहिम लोधी के साथ दूसरा शासक कौन मारा गया था तो युद्ध भूमी में इब्राहिम लोधी के साथ उसका मित्र ग्वालियर का राजा इविक्रमजित भी मारा गया था तो ये point भी आप लोग याद रखिए अभी next question देखते हम लोग खानवा का युद्ध किसके बीच हुआ था तो बाबर से आपको friends चार युद्ध याद रखने एक तो आपको याद हो गई अभी पानिपत का युद्ध ठीके और दूसरा है खानवा का युद्ध तिसरा चंदेरी का युद्ध और चोथा घागरा का युद्ध तो ये चार युद्धों से एक्जामों में question बनते हैं तो पहला तो पानिपत का युद्ध वो आपका clear हो गया होगा अभी ये second खानवा का युद्ध तो खानवा का युद्ध हुआ था 17 मार्च 1527 में ठीके friends 1527 में हुआ था खानवा का युद्ध और ये किस के बीच में हुआ था तो ये हुआ था राणा सांगा और बाबर के बीच में बाबर और राणा सांगा के बीच खानवा का युद्ध हुआ था 1527 इस विशन में ठीके तो इसमें भी जीत हुई थी बाबर की अभी next question देखते हैं लोग चंदेरी का युद्ध कब हुआ था तो चंदेरी का युद्ध हुआ था friends option C यहाँ पर right answer होगा 1528 इस विशन में और अभी तक 3 युद्ध हो गए ठीके पानिपत का युद्ध हुआ था 1526 में खानवा का युद्ध हुआ था 1527 इस विशन में और चंदेरी का युद्ध हुआ था 1528 इस विशन में और यह चंदेरी का युद्ध किसके बीच हुआ था तो वो हुआ था बाबर और मेदनी राई के बीच में और इसमें भी जीत हुई थी बाबर की ठीके अभी next question देखते हम लोग घागरा का युद किसके बीच हुआ था तो अभी ये चौथा युद के बारे में question बना तो option भी यहाँ पर right answer होगा और ये युद हुआ कप था तो ये युद हुआ था 1529 इस विशन में तो ये आप लोग याद रखिए एकदम आसा ने 1526 से लेके लगा था चार साल चार युद हुए थे और 1530 में इसकी मृत्य भी हो गई थी तो 1526 में पहला पानिपत दूसरा हुआ था आणवा का युद्ध तीसरा हुआ था चंदेरी का और चोता घागरा का युद्ध ठीक है फ्रेंट्स मैं आपकी रिविजन करते जा रहा हूँ मैं बार बार ये बता रहा हूँ आपको कि इससे आपको याद होते जाएगा अभी next question देखते हैं लोग पानिपत के प्रथम युद्ध में बाबर ने किस युद्ध निती का प्रयोग किया था तो ये question एक्जामों में पूछ लिया जाता है important question है तो इसने कौन से युद्ध निती का प्रयोग किया था तो option B हाँ पर right answer होगा बाबर ने किया क्या था उस युद्ध में तो उसने तोपकानों का प्रयोग किया था और बाबर के पास दो प्रसिद्ध एकदम निशाने बास थे कौन से थे वो दो निशाने बास क्या नाम था उनका तो याद रखिये उनका नाम एक था उस्ताद अली और एक था मुस्तफा तो ये बाबर के दो प्रसिद्धन निशाने बास थे तो इनके वज़े से पानिपत का प्रथम युद्ध जितने में बाबर को काफी मदद मिली और इस तुगल मा युद्ध निटी से एक्जामों में क्वेस्चन बनते हैं ठीके तो आप लोग ये ज़रूर याद रखिये अभी नेक्ट क्वेस्चन देखते हैं लोग बाबर की मृत्यू कब हुई थी? तो बाबर की मृत्यू हुई थी 1530 इस्विशन में आप्शन यहां पर राइट अंसर होगा 26 इस्विशन में बाबर की मृत्य हो गई थी आगरा में ठीक है? अभी next question देखते हैं लोग बाबर का उत्तराधिकारी कौन था? तो बाबर का उत्तराधिकारी था हुमायू आप्शन भी यहां पर राइट अंसर होगा option A यहां पर right answer होगा शेर्चा सूरी और यह शेर्चा यह बाबर का सेना पती था तो अभी इस question में इतना देखते आगे इसके बार में और हम लोग detail में जानेंगे friends और अगर आपको questions के answer friends आते रहेंगे तो आप लोग भी इसके answer comment section में लिखते जाएए ठीक है अभी next question देखते हम लोग शेर्चा सूरी के बचपन का नाम क्या था तो शेर्चा सूरी के बचपन का नाम था option D हैंपर right answer होगा फरीद इसका बचपन का नाम था तो अब यह फरीद से बना शेर्खा शेर्खा के नाम के पिछे की story का है फरीड़ कहा जाता है कि फरीद ने एक शेर को तलवार के एक ही वार से मार दिया था तो उसकी इस बहादूरी पे उस समय का बिहार का सुल्तान था क्या नाम था उसका मौमद बहार का लोहानी तो उसने इसको शेर्खा की उपादी प्रादान करी थी ठीके तो यह बना फरीद से शेर्खा और जब 1549 में चौसा का युद्ध हुआ हुमायू के साथ तो उस युद्ध में यह जीद गया था तो उस युद्ध के बाद यह शेर्खा से शेर्षा बना ठीके इस प्रकार इसके नाम चेंज होते गए तो अभी next question देखते हम लोग चौसा का युद्ध किसके बीच हुआ तो चौसा का युद्ध हुआ था हुमायू और शेर्खा के बीच में और इस युद्ध के बाद ही शेर्खा ने शेर्षा की उपादी ग्राण करी थी अभी next question देखते है बिल्गराम का युद्ध कब हुआ था तो बिल्गराम का युद्ध हुआ था पंदरा सो चालिस इस विसन में और ये बिल्गराम का युद्ध किसके बीच में हुआ था तो बिल्ग्राम का युद्ध हुआ था हुमायू और शेर्षा सूरी के बीच में ये बिल्ग्राम का युद्ध काफी important है अभी इसके बाद ही story काफी change होने वाली है तो देखिए बिल्ग्राम के युद्ध के बाद शेर्षा सूरी दिल्ली के राजगदी पर बैटा ठीके ना याद रखिए अब आगे हम लोग पढ़ेंगे तो आपको और भी डिटल में पता चल जाएगा अभी हम लोग next question देखते शेर्षा दिल्ली के गदी पर कब बैटा तो देखिए option B याँ पर राइट अंसर होगा 1540 इस विशन में पिल्ग्राम के युद्ध के बाद शेर्षा सूरी ये दिल्ली की राजगदी पर बैटा अभी next question देखते हुमायू नामा की रचना किसने करी थी तो हुमायू नामा की रचना करी थी गुलबदन बेगम ने option D याँ पर राइट अंसर होगा हुमायू नामा की रचना करी गुलबदन बेगम ने अभी next question देखते अकबर के बचपन का नाम क्या था तो देखिए अभी अकबर के बारे में पूछा गया है तो अकबर के बचपन का नाम था जलाल, option C हाँ पर राइट अंसर होगा और जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये 1540 में बिलगराम के युद्ध के बाद हुमायू दिल्ली चोड़कर सिंद चला गया था और वहीं पर अकबर का जन्म हुआ था 1542 इस विशन में ठीक है और इसके बचपन का नाम था जलाल, अभी next question देखते हम लोग पानिपत की दूसरी लड़ाई किस के बीच हुई थी तो ये important question है पानिपत की दूसरी लड़ाई हुई थी अकबर और हेमू विक्रमादित्य के बीच में तो ये important question है friends पानिपत की पहली लड़ाई का भूई थी पानिपत की पहली लड़ाई 1526 इस विशन में हुई थी और इबरहाईम लोधी और बाबर के बीच हुई थी दूसरी लड़ाई हुई थी अकबर और हेमू के बीच में 1556 इस विशन में ठीक है अभी next question देखते हम लोग हल्दी घाटी का युद्ध किन के बीच हुआ था तो हल्दी घाटी का युद्ध किसके बीच हुआ था तो यह हुआ था राणा सांगा और अकबर के बीच option B यहाँ पर right answer होगा और friends देखिए अभी मुगल सामराज जैसे आपको क्या एक्जामों में यह युद्ध के बारे में question बन जाते तो बाबर के प्रमुक चार युद्ध देखे हमने पहले तो और यह अभी है अकबर के बारे में तो अकबर के बारे में भी आप लोग यह पानी पत का तांसेन किसके दरबार में रहते थे प्रसिद्ध संगितकार तांसेन यह अकबर के राजदरबार में रहते थे और अगर exam में question बना कि तांसेन का असली नाम क्या था तो वो नाम भी आप लोग याद रखिए इनका असली नाम था रामतनू पांडे ठीके और friends आप लोग य तांसेन, बिर्बल, टोडरमल, राजा मान सिंग, अब्दुल रहिम, खाने खाना, फकीर, अजाउद्दीन और मुलादो प्याजा तो यह नो नाम आपको याद रखने friends ठीके मैं आपको देखिए अभी यह नाम की लिष्ट आपको दिखा देता हूँ तो यह आप लोग ए एक्जामों में इन नो में से किसी का भी नाम पूछ लिया जाएगा कि अकबर के राजदरबार में इन में से कौन था, ऑप्शन दे जाएंगे तो आपको उसमें से पता होगा तो आप लोग आसनी से उसे आर्म से टिक कर सकते हो, ठीके? तो यह नो नाम आप लोग याद र दीन ए इलाही धर्म का प्रधान पुरहित कौन था तो दीन ए इलाही धर्म का प्रधान पुरहित था अकबर option B यहाँ पर right answer होगा अब यह next question दिखते हम लोग दीन ए इलाही धर्म स्विकार करने वाला प्रतम एव अंतिम हिंदुशासक कौन था तो दिन ए इलाही धर्म स्विकार करने वाला प्रतम एव अंतिम हिंदू शासक वो था बिर्बल option B यहाँ पर राइट अंसर होगा और बिर्बल बिर्बल का नाम क्या था असली नाम क्या था तो इसका नाम था महेश्दास तो यह ब्राम्मन राजा था और इसको बिर्बल की उपादी दी गई थी जो हमेशा अकबर के साथ रेता था इतना तो आपको पता होगा ठीक है अभी नेक्स्ट क्वेस्चन देखते हम लोग किसके शासनकाल को हिंदी साहित्य का स्वर्णकाल कहा जाता है तो देखिए ऑप्शन सी यहाँ पर राइट अंसर होगा अकबर के शासनकाल को हिंदी साहित्य का स्वर्णकाल कहा जाता है ठीक है अभी नेक्स्ट क्वेस्चन देखते हम लोग बुलन दरवाजे का निर्मान कराए गया था अकपड़दारा और गुजरात विजय के उपलक्ष में इस दरवाजे का निर्मान कराए गया था तो अभी next question देखते हैं हम लोग नियाय के जंजीर के लिए किस शाषक को जाना जाता है जहांगीर को न्याई की जंजीर के लिए याद किया जाता है तो option C यहांपर right answer होगा जहांगीर ठीक है अभी next देखिए सीखो के पाचवे गुरु अर्जुन देओ को फासी किसने दिलवाई थी option C यहांपर right answer होगा जहांगीर तो जहांगीर ने सीखो के पाचवे गुरु अर्जुन देओ को फासी क्यों दिलवाई थी friends अभी आप लोग यह सोच रहेंगे तो मैं आपको थोड़ा सा बताते तों शॉट में कि जहांगीर का सबसे बड़ा पुत्र का नाम था खुस्रो और खुस्रो ने 1626 फिसन में अपने पिता के विरुद विद्रो कर लिया था और खुस्रो की साहिता करी थी सीखो के पाचव शॉट काल को चित्रकला का स्वर्णकाल कहा जाता है तो जहांगीर के शासन काल को चित्रकला का स्वर्णकाल कहा जाता है तो अभी नेक्स्ट क्वेस्टन देखते जहांगीर के बाद सिहासन पर कौन बेटा तो जहांगीर के बाद आया शहांगीर के बाद आया शहांगीर क का वास्तविक नाम क्या था फ्रेंड्स तो शाहजा का वास्तविक नाम था खुर्रम ठीके तो यहां से आप लोग इतना याद रखिए अभी अभी नेक्ष देखते किसके शासनकाल को स्तापत्यकला का स्वर्णयुक कहा जाता है तो शहां जाके शासनकाल को स्तापत्यकला का स्वर्णयुक कहा जाता है और शहां जाके शासनकाल में ताजमल का निर्मान हुआ था आगरा के लाल किली का निर्मान हुआ था सीखो के नववे गुरु तेक बहादूर की हत्या किस ने की थी तो सीखो के नववे गुरु गुरु तेक बहादूर सिंग की हत्या करी थी औरंग जेब ने option c यहाँ पर right answer होगा और इसने कब हत्या करी ती है 1675 इस विशन में 1675 इस विशन में आवरंग जेब ने सीखो के 9 गुरु तेक बहादूर की हत्या करी इसलाम नई स्विकार करने के कारण सीखो के 9 गुरु तेक बहादूर की हत्या आवरंग जेब ने कर देती इतना आप लोग याद रखिये अभी next question देखते हम लोग हिंदू मंदिरों को हिंदू मंदिरों को तोडने का आदेश किसने दिया था तो हिंदू मंदिरों को तोडने का आदेश दिया था आवरंग जेब ने option d यहाँ पर अधिट अंसर होगा औरंगा जेब ने 1665 इस्विसन में ठीक है यहां पर देखिए डेट लिख देता हूं 1665 इस्विसन में हिंदू मंदिर को तोड़ने का आदेश्ट दिया था और इसके शासन काल में कौनसे इंपोर्टन मंदिर तोड़े गए थे तो वो नाम याद रखी कि इसके शासन काल में सोमनात का मंदिर तोड़ा गया था बनारस का विश्वनात मंदिर तोड़ा गया था और जहांगीर काल में एक मंदिर बना था मत्रा में केशवराय मंदिर तो वो मंदिर भी तोड़ा गया था तो औरंगा जेब के शासन काल में हिंदूर मंदिरों को तोड़ने का आदेश दिया गया था, तो friends, ये था हमारे वीडियो का आज का लाश्ट का question, तो मुगल सामराज जसे लेकर जो most important questions exam में बनते हैं friends, तो वो सारे questions आज हमने इस वीडियो में cover करें, और साथ ही साथ में जो भी आपको explain कर सकता था, वो मैंने explain भी किया, तो अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो, तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, इस प्रकार के नए नए वीडियो हम friends, आपके लिए लाते रहेंगे, जो कि आपके exam point of view से काफी helpful होईंगे, तो मिलते है friends, next वीडियो में